Welcome to another video friends. आज की इस वीडियो में हम एक ज़बरदस्त रोबोटिक प्लेटफॉर्म के बारे में डिस्कस करेंगे जिसको यूज़ करते हुए आप उससे काफ़ी सारे वर्क ले सकते हैं राइटिंग से रिलेटेड। और फ्रेंड्स, इस रोबोटिक प्लेटफॉर्म पे आप कोड भी जनरेट कर सकते हैं, ऑटो कोड जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई ब्लॉग स्पॉट बना रहे हैं और उसके कंटेंट जनरेट करना चाहते हैं तो आप कॉपीराइट कंटेंट भी यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो रोबोटिक प्लेटफॉर्म है ये हमें दो शेप में मिलता है, एक एप्लीकेशन के शेप में और दूसरा वेबसाइट के शेप में। अगर हम इसकी एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो देखिए यहाँ पे मैं प्ले स्टोर को टच करता हूँ और यहाँ पे टाइप करता हूँ chat GPT. Chat GPT open I A I platform का एक रोबोटिक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हमें राइटिंग, ऑटो राइटिंग की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है। यहाँ देखें आप, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके जो पर्पज़ हैं वो क्या हैं। What is GPT? तो यहाँ पर देखें, answer question based on existing knowledge, translates different text into simple concepts, तो create code to call to the open I A P I using a natural language instructions. तो फ्रेंड्स, यहाँ से हम इसकी एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर लेते हैं और बाकायदा इसकी वेबसाइट पे भी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से वर्क करता है। फ्रेंड्स, आप किसी किस्म का भी आर्टिकल लिखते हैं, अगर आपकी वेबसाइट है या आपका कोई ब्लॉग स्पॉट है तो जस्ट आपने इसके ऊपर अपना टाइटल ऐड करना होगा या टाइटल राइट करना होगा, तो ये ऑटो जनरेट आपके लिए एक बेहतरीन किस्म का आर्टिकल जनरेट कर देगा, वो भी कॉपीराइट के बगैर, मींस के उस आर्टिकल पर किसी किस्म का कॉपीराइट नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, इससे आप बहुत सारे और काम भी ले सकते हैं। मींस कि अगर आप कोई कोडिंग कर रहे हैं किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए, एच टी एम एल के लिए कोडिंग कर रहे हैं या अपने एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म के लिए कोडिंग कर रहे हैं, जितनी भी जावा वगैरह प्लेटफॉर्म हैं इनके लिए आप कोडिंग कर रहे हैं तो आप इस रोबोटिक प्लेटफॉर्म को यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसकी जो एप्लीकेशन है वो हाल ही में लॉन्च हुई है। इसके अलावा इसकी जो वेबसाइट है वो भी हाल ही में लॉन्च हुई है और ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। तो यहाँ पर मेरी ये Chat GPT की एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गई है। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको इसकी जो वेबसाइट है उस पर किस तरह से वर्क करना है उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल डिस्कस करता हूँ। हम अपने प्ले स्टोर को, अपने ब्राउज़र को ओपन करते हैं। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर जस्ट हमें टाइप करना होगा chat GPT. Chat GPT type करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखें जो OpenAI डॉट कॉम की वेबसाइट है इसको जस्ट हमने यहाँ से टच करके ओपन करना होगा। ऊपर ऊपर देखें फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है ट्राई GPT, तो हमने जस्ट इस ट्राई GPT वाले टैब को टच करना होगा और ट्राई GPT वाले टैब को टच करने के बाद हमारा जो ये रोबोटिक प्लेटफॉर्म है ये ओपन हो जाएगा। जस्ट हमने इस पर सिंपल एक साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से देखिए हमारा लॉगिन और साइन अप का ऑप्शन आ रहा है। हम साइन अप वाले टैब को टच करते हैं। साइन अप वाले टैब को टच करने के बाद यहाँ पर हमारे पास साइन अप अकाउंट के लिए तीन फैसिलिटीज़ हैं, मींस के माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट, गूगल अकाउंट और यहाँ पर मैनुअल अकाउंट अगर हम क्रिएट करना चाहें तो क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं कंटिन्यू विद गूगल वाले टैब को टच करता हूँ और अपना कोई सा भी एक ईमेल आईडी यहाँ से मैं पिक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मैं ये वाला अपना फर्स्ट ईमेल आईडी यहाँ से पिक करता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स इसकी जो मज़ीद डिटेल्स है वो हम पुट करेंगे। नेक्स्ट फ्रेंड्स ये हमसे तकरीबन हमारा फ़ोन नंबर मांगेगा, तो हमें यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर ऐड करना होगा। तो फ्रेंड्स इसके बाद देखें अपना नाम टाइप करते हैं। नाम टाइप करने के बाद यहाँ पर हमने अपना एक सिंपल सा फ़ोन नंबर ऐड करना होगा, सेंड कोड करना होगा और हमें यहाँ पर अपना जो कोड है वो एसएमएस के ज़रिए रिसीव होगा। इसके बाद फ्रेंड्स हमारा जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। आप इस वेबसाइट को ईज़िली यूज़ कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से जो हमारा अकाउंट है वो ओपन हो गया है और यहाँ पर हम लॉगिन वाली डिटेल्स में आ गए हैं। तो यहाँ से फ्रेंड्स नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद फिर नेक्स्ट करते हैं, फिर डन करते हैं। डन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखें इसकी कुछ लिमिटेशंस भी यहाँ पर ऐड की गई हैं। फ़िलहाल ये हमें फ्री प्रोवाइड कर रहे हैं, आगे इसके कोई चार्जेस लगते हैं या नहीं लगते उसके बारे में अभी कंफर्मेशन नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो चैट बॉक्स है यहाँ पर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन टाइप करता हूँ, twelve plus thirty eight, next करता हूँ तो देखें ये जो रिपोर्ट है हमें उसका जो सम है वो ऑटो निकाल के दे देगा। The sum calculation is ninety. तो आगे अगर हम अपने ब्लॉग स्पॉट के लिए कोई आर्टिकल लिख रहे हैं या हम अपनी कोई पोस्ट लिख रहे हैं, यहाँ पर हम फॉर एग्जांपल टाइप करते हैं earn money online, earn money online without investment. तो यहाँ से हम इसे सर्च करते हैं तो देखें यहाँ पर हमारे लिए ये एक ज़बरदस्त किस्म का आर्टिकल टाइप करके दे देगा और ये आर्टिकल टोटली कॉपीराइट फ्री होगा। मींस के इस आर्टिकल पर किसी किस्म की कोई भी कॉपीराइट नहीं होगी। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई आर्टिकल चाहते हैं या आप किसी भी टॉपिक कोई आर्टिकल लेना चाहते हैं तो ये आपको ईज़िली उस आर्टिकल के बारे में तमाम किस्म की इंफॉर्मेशन दे देगा। देखें यहाँ से हम इसको कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद हम इसको देखते हैं कि आया ये जो हमारे लिए मींस के हमारे लिए जो आर्टिकल बनाया है क्या ये कॉपीराइट है या नहीं। तो यहाँ से हम इसे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम एक नया टैब ओपन करते हैं और यहाँ पर हम चेक कॉपीराइट कंटेंट टाइप करते हैं, चेक कॉपीराइट कंटेंट। तो यहाँ से हम इसे चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं इसको चेक कर लेता हूँ। इस बॉक्स में फ्रेंड्स मैं उस कंटेंट को पेस्ट करता हूँ और पेस्ट करने के बाद यहाँ से हम कॉपीराइट चेक करेंगे तो हमें देखें किसी भी किस्म का कोई भी कॉपीराइट नहीं आया है। मींस के ये जो यहाँ पर हमारे लिए जो आर्टिकल जनरेट किया गया है वो कॉपीराइट फ्री जनरेट है, मींस कि इसमें किसी किस्म का कोई भी प्लेगरिज्म नहीं है। तो यहाँ पर देखें स्कैनिंग प्लेगरिज्म हो रहा है। तो कुछ देर के बाद यहाँ पर हमें रिज़ल्ट मिल जाएगा कि आया जो हमारे लिए यहाँ पर कंटेंट डिलीट कंटेंट ऐड किया गया था, क्या वो कॉपीराइट था या वो नहीं था। तो फ्रेंड्स इससे आप काफ़ी सारे काम ले सकते हैं। अगर हम इसकी एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो हम इस एप्लीकेशन को जस्ट यहाँ से ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद इसका देखें फ्रेंड्स तरीकाकार वही है। सबसे पहले हम इसकी चैट के बारे में डिस्कस करते हैं, open ended conversation with ad. तो यहाँ से देखें अगर हम इसकी ये वाली फर्स्ट फैसिलिटीज़ को ओपन करें या फर्स्ट इसकी जो यहाँ पर टूल्स है उसको हम डिस्कस करें तो इस टूल के बारे में देखें तो यहाँ पर हमें ये एक बहुत ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है। सो यहाँ से देखें फ्रेंड्स मैंने हेलो टाइप किया था और यहाँ पर आ गया how there how can I help you. तो यहाँ से भी मैं एक आर्टिकल जनरेट करने के लिए टाइप करता हूँ earn money online without investment. इसे सेंड वाले बटन को टच करता हूँ तो देखते हैं कि यहाँ पर हमारे लिए किसी किस्म का आर्टिकल जनरेट होता है या नहीं होता। सो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारे लिए यहाँ भी एक ज़बरदस्त किस्म का आर्टिकल जनरेट हो गया है। तो फ्रेंड्स ये जो इसकी एप्लीकेशन है ये अभी अंडर प्रोसेस में है, मींस के ये एप्लीकेशन ज़रा प्रॉपरली वर्क नहीं करती है। तो यहाँ पर देखें हमारे पास कोडिंग का एक अलहदा से इस एप्लीकेशन में ऑप्शन है, A I A Q and A के नाम से एक ऑप्शन है। यहाँ पर आप किसी भी किस्म की कोडिंग लिख सकते हैं, मींस के कोई सा भी कमांड देते हुए आप यहाँ पर अपनी कोडिंग फ्री में हासिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें what is GPT, इसके बारे में how to use GPT get pro. तो यहाँ पर हमारे पास एक इसका जो प्रो वर्जन है वो अवेलेबल है। तो यहाँ से फ्रेंड्स जो इसकी एप्लीकेशन है वो प्रॉपरली वर्क नहीं करती। मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आपने जस्ट अपने ब्राउज़र को ओपन करना है। अपने ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर जस्ट इसे आपने अपने ब्राउज़र से ही यूज़ करना है। मींस कि यहाँ पर आप जो भी चीज़ टाइप करेंगे उसका ये आंसर हमें निकाल के दे देगा। अगर हम यहाँ पर यूट्यूब टाइप करें और सर्च वाले बटन को टच करें तो देखें यहाँ पर हमारे लिए यूट्यूब से रिलेटेड एक ज़बरदस्त किस्म का आर्टिकल होगा। इस आर्टिकल को हम अपने ब्लॉग की पोस्ट में यूज़ कर सकते हैं और अपने ब्लॉग स्पॉट को मोनोटाइज करवा सकते हैं या अपनी वेबसाइट्स वगैरह में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको Chat GPT के बारे में किसी किस्म का कोई मसला हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.